नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग देखेंगे कॉमर्स वाणिज्य से कुछ महत्वपूर्ण question, previous year question. Bharat Sanchar Nigam Limited was set up in year dash dash under the new telecom policy. Bharat Sanchar Nigam Limited को नवीन दूरसंचारित दूरसंचार नीति के अधीन डैश डैश वर्ष में स्थापित किया गया था। 1980 में, 2000 में, 2011 में और 1985 ईस्वी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 2000 ईस्वी में स्थापित किया गया था। 1 अक्टूबर 2000 को स्थापित हुआ था। बीएसएनएल का मुख्यालय नई दिल्ली में है। भारत में 60% ऑन वर्ल्ड भारत में 60% वायर्ड टेलीकॉम मार्केट शेयर के साथ सबसे बड़ी तथा वायरलेस टेली मार्केट में चौथे बड़ी कंपनी है। Next question, charter party is use. Charter party का प्रयोग किया जाता है ए निर्यात व्यापार में, बी आयात व्यापार में, सी आंतरिक व्यापार में, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A in export trade, यानी निर्यात व्यापार में। चार्टर पार्टी को प्रयोग निर्यात व्यापार में विदेशी व्यापार के प्रलेख में किया जाता है। जब माल बड़ी मात्रा में विदेश को भेजा जाता है तब पूरे जहाज को किराया पर लेना अच्छा और सस्ता होता है। इसके लिए जहाजी कंपनी के साथ जो समझौता किया जाता है उसे चार्टर पार्टी कहते हैं। चार्टर पार्टी निम्न तरह से हो सकता है: पार्टियों का नाम तथा उसका विवरण, जहाज किराए पर लेने की शर्तें, जहाज द्वारा भेजे जाने वाले माल का पूरा विवरण, भाड़े की रकम तथा उसके भुगतान का तरीका, उन बंदरगाहों के नाम जिनसे होकर जहाज जाएगा। नोट, चार्टर पार्टी दो प्रकार की होती है, एक सामान्य चार्टर, यात्रा चार्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य तौर पर मानी जाने वाली अवधारणा के अनुसार डैश डैश शीर्ष प्रबंध से संबंधित है और डैश डैश मध्य और निम्न स्तर के प्रबंध का एक कार्य है। प्रबंध प्रशासन, बी प्रशासन प्रबंध, सी योजनाओं का निष्पादन, योजनाएं तैयार करना, डी बजट बनाना, संसाधन आवंटित करना, और ई योजनाएं तैयार करना, रणनीति निर्णय लेना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रशासन प्रबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, माल के आयात के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विदेशी विनिमय स्वीकृत करता है? विनिमय बैंक, भारतीय reserve bank, ministry of external affair of GOI, यानी भारत सरकार का विदेशी मामलों से संबंधित मंत्रालय, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, reserve bank of India. माल के आयात के संदर्भ में भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई विदेशी विनिमय स्वीकृत करता है। रिजर्व बैंक में विदेशी पूंजी की मांग और पूर्ति का ध्यान रखती है, उसमें संतुलन बनाए रखने की कोशिश करता है। विदेशी मुद्राओं का कोष रिजर्व के अधिकार में होता है, इसमें कोई भी भुगतान उसकी स्वीकृति से ही किया जाता है। आरबीआई का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ ने विधिवत कार्य प्रारंभ किया जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में, एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को। डब्ल्यूटीओ ने एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को विधिवत कार्य करना प्रारंभ किया। विश्व व्यापार संगठन और विश्व में व्यापार संबंधी अवरोधों को दूर कर वैश्विक व्यापार को बढ़ावा देने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना मराकेश समझौते के तहत की गई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा में जेनेवा में है। Next question, strongest letters of credit is प्रबलतम उधारी विपत्र है, पुष्टियुक्त, अप्रतिसंहरणीय, पुष्टियुक्त एवं अप्रतिसंहरणीय, प्रतिसंहरणीय। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, confirmed and irrevocable, पुष्टियुक्त एवं अंतरसंहरणीय। Next question, all transaction of the International Monetary Fund are expressed at the present in. वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सभी लेन देन व्यक्त किए जाते हैं गोल्ड स्वर्ण में, यूएसए डॉलर में, उसके बाद एसडीआर में, आर डी नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर जाएगा option number C, SDR में।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 ईस्वी में हुई थी। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ नवासी है। आईएमएफ में 24 निर्देशक हैं जो इसके कार्यकलापों को देखते हैं। आईएमएफ के द्वारा जो लेन देन आज की तारीख में किए जाते हैं वह एसडीआर के माध्यम से किया जाता है। एसडीआर का फुल फॉर्म होता है special drawing rights. Next question, World Trade Organization came into existence in the year. विश्व व्यापार संगठन अस्तित्व में आया वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी के गेट के उरुग्वे राउंड सम्मेलन के बाद हुई थी। गेट का फुल फॉर्म होता है general agreement on trade and tariff. इसकी स्थापना विश्व व्यापार को नियंत्रित करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुई थी, परंतु उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में डब्ल्यू टी ओ के रूप में स्थान ले लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्क सचिवालय स्थित है पाकिस्तान में, भूटान में, भारत में, नेपाल में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नेपाल में। सार्क का पूरा नाम होता है South Asian Association for Regional Cooperation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में की गई थी। सार्क चार्टर द्वारा हुई थी। इसके कुल आठ सदस्य देश हैं। इनमें सदस्य देश तथा नौ पर्यवेक्षक हैं। इसका मुख्यालय काठमांडू नेपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? Singapore, Brunei, Japan, Thailand. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जापान नहीं है। एसियान का फुल फॉर्म होता है association of South East Asia nation. इसका मुख्यालय जकार्ता यानी इंडोनेशिया में है।
इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को हुई थी। इसके सदस्य देश में इंडोनेशिया, थाईलैंड, उसके बाद सिंगापुर, मलेशिया, म्यांमार, ब्रुनेई, उसके बाद कंबोडिया, उसके बाद लाओस और उसके बाद फिलीपींस और उसके बाद वियतनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्वीकरण के चालक या वाहक कौन से हैं? कौन कौन से हैं? विशेष रूप से श्रम वर्ग की जनसंख्या की गतिशीलता, बी वित्तीय प्रवाह, सी निर्यात, डी जनसमूह संचालन। निम्नलिखित विकल्प में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी, ए और बी। विशेष रूप से श्रम वर्ग की जनसंख्या की गतिशीलता और बी वित्तीय प्रवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दो कथन दिए गए हैं। एक कथन ए अभिकथन है तथा दूसरा कथन आर तर्क है। वैश्वीकरण उत्पादों, सेवाओं, पूंजी, सूचना और आम लोगों के सीमा पर मुक्त आवागमन से संबंधित है। तर्क, देश लगातार नववेशी विपणन अवरोधक विकसित कर रहे हैं जो विश्व व्यापार संगठन के अनुकूल नहीं है। उपयुक्त कथनों में कौन के अनुसार कौन सा विकल्प सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number option number B हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, ए और आर, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की व्याख्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरसठ, निम्नलिखित देशों को भारत हस्तांतरित दोहरा कराधान बचाव समझौता के प्रकार के साथ सुमेलित कीजिए। देश समझौता का प्रकार ऑस्ट्रिया, बहमास, इधर हो गया सीमित समझौता, कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट, व्यापक समझौता। और उसके बाद नंबर दो पे हो गया लेबनान, और उस लेबनान, उसके बाद श्रीलंका। तो इसको सम्मिलित करना है तो पहले ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया का हो गया व्यापक समझौता। उसके बाद बहमास, बहमास का हो गया आपका कर सूचना विनिमय समझौता। उसके बाद इसमें आते हैं, इसके बाद यहाँ लेबनान, लेबनान में हो जाएगा आपका सीमित समझौता। उस, उसके बाद हो जाएगा श्रीलंका में व्यापक समझौता, सीमित बहुपक्षीय समझौता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, निम्नलिखित में से कौन से दो डब्ल्यूटीओ के प्रकार हैं? ए व्यापार समझौते के क्रियान्वयन, प्रशासन और परिचालन को सुगम करना। बी अपने सदस्य देशों की व्यापार नीतियों की आवधिक समीक्षाएं करना। सी भुगतान की एक बहुपक्षीय प्रणाली स्थापित करने में सहयोग करना। डी अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, ए और बी दोनों, बोथ। व्यापार समझौते के क्रियान्वयन, प्रशासन और परिचालन को सुगम करना है। बी में अपने सदस्य देशों की व्यापार नीतियों की आवधिक समीक्षाएं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष चौवालीसवें राष्ट्रों के प्रतिनिधि मंडलों द्वारा ब्रेटन वुड्स करार पर हस्ताक्षर किए गए, जिसके परिणाम स्वरूप आईएमएफ का गठन हुआ था? 1940 में, उन्नीस सौ बावन में, 1944 में, उन्नीस सौ सत्तावन में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1944 ईस्वी में। 1944 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स करार हस्ताक्षर किए गए, जिसके परिणाम स्वरूप आईएमएफ अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन किया गया। आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था है जो अपने सदस्य देशों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर नजर रखती है। एसडीआर, एसडीआर इसका फुल होता है special drawing rights. Next question, फेमा के अनुसार विदेशी विनिमय शामिल नहीं है। ए किसी विदेशी मुद्रा में देय जमा राशि, बी भारतीय मुद्रा में आहरित विनिमय बिल किंतु किसी विदेशी मुद्रा में दे, सी भारत के बाहर स्थित संस्थाओं द्वारा आहरित यात्री चेक किंतु भारतीय मुद्रा में दे, डी भारत के बाहर स्थित बैंकों द्वारा आहरित ड्राफ्ट और विदेशी मुद्रा में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत के बाहर स्थित बैंकों द्वारा आहरित ड्राफ्ट और विदेशी मुद्रा में। फेमा के अनुसार विदेशी विनिमय के अंतर्गत भारत के बाहर स्थित बैंकों का आहरित ड्राफ्टों और विदेशी मुद्रा का देयता को शामिल नहीं किया जाता है। फेमा का पूरा रूप विदेशी मुद्रा प्रबंध अधिनियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? ए लेन देन एक्सपोजर सही सभी विदेशी मुद्रा मूल्यांकित संविदागत लेन देन में अंतर्निहित होता है। बी ट्रांसलेशन एक्सपोजर विनिमय दर में परिवर्तन के कारण लेखांकन आय तुलन पत्र विवरणीय में परिवर्तन से संबंधित है। सी आर्थिक एक्सपोजर पर फर्म के मूल्यांकन का प्रभाव होता है। डी परिचालन एक्सपोजर का फर्म के भावी परिचालनगत राजस्व या भावी परिचालनगत लागत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, A B C. लेन देन के लिए एक्सपोजर सभी विदेशी मुद्रा मूल्यांकित संदर्भित लेन देन में अंतर्निहित नहीं होता है। ट्रांसलेशन एक्सपोजर विनिमय दर में परिवर्तन के कारण लेखांकन आय तुलन पत्र विवरण में परिवर्तित हो सकती है, नहीं हो सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएस डॉलर के बाद निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा एसडीआर के मूल्य को निर्धारित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? जापानी येन, चीनी युआन, यूरो, ब्रिटिश पाउंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यूरो। उन्नीस सौ इक्यानवे में एसडीआर के मूल्य निर्धारण के पांच मुद्राओं का भार इस प्रकार है। America dollar at the rate forty प्रतिशत, Germany mark at the rate इक्कीस प्रतिशत, उसके बाद जापानी येन सत्रह परसेंट, उसके बाद ब्रिटिश पाउंड ग्यारह परसेंट, फ्रांसीसी फ्रैंक ग्यारह परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा अदला बदल अदला बदल करेंसी स्वैप किसका तरीका है? विदेशी मुद्रा जोखिम के विरुद्ध हेजिंग का, विदेशी मुद्रा में सट्टेबाजी का, सी कोऑपरेटिव बैंकों द्वारा प्रयुक्त लीवरेज लिखत का, डी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भुगतान तरीका का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विदेशी मुद्रा जोखिम के विरुद्ध हेजिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान विश्व बैंक समूह का भाग नहीं है? ए अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, बी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, सी अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, डी बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। विश्व बैंक समूह निम्नलिखित पांच अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का ऐसा समूह है जो सदस्य देशों को आर्थिक वित्तीय सहायता और वित्तीय सलाह देता है, जैसे IBRD, IBRD, IFC, IDA, उसके बाद आईसीएसआईडी, उसके बाद आ जाता है MIGA। IBRD का फुल फॉर्म पुनर्निर्माण और विकास के अंतर्राष्ट्रीय बैंक है। आईएफसी का अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है। आईडीए का अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ है और आईसीएसडी सीड का निवेश विवादों के निपटारे के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्रीय बैंक है। उसके बाद बहु बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी मीगा का है। विश्व समूह विश्व बैंक के समूह के चार संस्थाओं का प्रतिनिधित्व करने वाले कार्य कार्य निर्देशों के चार बोर्ड हैं यही। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के क्रम के कम अनुभव वाले एक उद्यम का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रवेश का सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम कौन सा है? अधिग्रहण, रणनीति सहयोग, संयुक्त उद्यम, निर्यात। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक्सपोर्टिंग यानी निर्यात। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्णनात्मक आयात प्रतिबंध जो उत्पाद के आयात की मात्रा को सीमित करते हैं कहलाते हैं। अधिरोध, कोटा, व्यापार प्रतिबंध, आयात शुल्क। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, quota. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा अपारंपरिक पाटन का दृष्टांत है? छिटपुट पाटन, परभक्षी पाटन, व्युत्क्रमी पाटन, सतत पाटन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, व्युत्क्रमी पाटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे कंपनियां वर्तमान में क्या कहलाती है जिनका दुनिया में भर में बड़ी संख्या के देशों में व्यवसाय है? टीएनसी माने प्रादेशिक निगम, बी बहुराष्ट्रीय निगम, सी वैश्विक निगम, डी बहुराष्ट्रीय उद्यम। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C global corporation यानी वैश्विक निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदेशी बाजार में प्रवेश की कौन सी विधि में जोखिम और लाभ की संभावना सर्वाधिक होती है? इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग यानी अप्रत्यक्ष निर्यात, डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग प्रत्यक्ष निर्यात, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट प्रत्यक्ष निवेश, ज्वाइंट वेंचर संयुक्त उद्यम। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विदेशी व्यापार में प्रवेश की प्रत्यक्ष निवेश विधि में जोखिम और लाभ की संभावना सर्वाधिक होती है। Next question. Thank you friend, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।